आप लोग अक्सर एक शब्द के बारे में सुनते रहते होंगे, वो है गिलोटिन। ये शब्द आया कहां से है और भारतीय संसद के संदर्भ में किस तरह से इसका उपयोग किया जाता है, क्यों किया जाता है, इसके बारे में आप लोगों के पास एक सामान्य जानकारी होनी चाहिए। और आप लोग देखते होंगे कि जब बजट सत्र चल रहा होता है ना, बजट पेश होता है ना, उस समय जरूर ये शब्द चर्चा में आता है। और आपको मालूम होगा कि बजट शब्द का उल्लेख हमारे संविधान में नहीं किया गया है। वार्षिक वित्तीय विवरण की बात कही गई है आर्टिकल 112 में। और आप देखते हैं कि 1 फरवरी को आपका बजट पेश होता है, उसके एक दिन पहले इकोनॉमिक सर्वे आता है और इकोनॉमिक सर्वे में पिछला जो साल गुजर जाता है ना, उसका लेखा जोखा होता है। और बजट आप देखेंगे जो साल लग रहा होता है ना, आने वाला साल, उसके लिए खर्चे की बात की जाती है। और संसद की बात होती है तो आप देखते हैं कि संसद 79 अनुच्छेद आर्टिकल 79 यानी कि 79 को पढ़ेंगे आप लोग तो संसद के गठन की बात की गई है। इनमें तीन भाग होते हैं, एक आप देखते हैं राज्यसभा, एक आप देखते हैं लोकसभा और एक आप देखते हैं राष्ट्रपति। और भारत के राष्ट्रपति की बात करें तो अनुच्छेद अगर बावन को आप लोग पढ़ेंगे तो राष्ट्रपति की बात कही गई है। और राष्ट्रपति का चुनाव आपको मालूम होगा कि लोकसभा, राज्यसभा और विधानसभा के निर्वाचित सदस्यों के द्वारा होता है। फिर बात आती है राज्यसभा की, तो राज्यसभा में आप देखते हैं कि आपके विधायक जो होते हैं ना, वो राज्यसभा सदस्यों का चुनाव करते हैं और सदस्य कुछ सदस्यों को राष्ट्रपति साहब मनोनीत भी करते हैं। फिर बात होती है लोकसभा की। लोकसभा का चुनाव डायरेक्ट जनता मतदाताओं के द्वारा होता है। अगर आपकी उम्र 18 साल हो चुकी होगी तो वोटर सूची में आपका नाम जुड़ चुका होगा, आप लोग वोट डालने भी जाते होंगे। देखिए गिलोटिन शब्द की अगर हम लोग बात करें ना, तो एक गंडासा होता है। गंडासा आप लोगों ने सुना है, कुछ काटने के लिए उसका उपयोग किया जाता है। उसके बीच में आप लोग रख देते हैं, ऊपर से उसे दबाते हैं और वो कट जाता है, अलग हो जाता है उससे जो भी काटना है। तो यह दो खंभों के बीच लटकता आरे वाला यंत्र होता है और जिससे आप देखते हैं कि व्यक्ति का सिर उसमें रख दिया जाता है, ऊपर से गिरता है और अलग हो जाता है उसका सिर। और इसमें आप देखते हैं कि कम दर्दनाक मौत भी होती है। तो आप देखेंगे कि इसका अगर हम लोग बात करें शब्द की, तो कानूनी शब्दावली में गिलोटिन शब्द का वास्तव में क्या अर्थ है, इस बारे में इसमें इसने अनिश्चितता और संदेह की स्थिति उत्पन्न की हुई है। और गिलोटिन शब्द मूलतः सिर काटकर मृत्युदंड देने वाले डिजाइन किए गए उपकरण को संदर्भित करता है।
और आप देखेंगे यह फ्रांसीसी क्रांति के दौरान फ्रांस में मृत्युदंड को अधिक विश्वसनीय और कम दर्दनाक बनाने के लिए पेश किया गया था। विधायी बोलचाल में गिलोटिन का मतलब होता है एक साथ समूह बनाना और वित्तीय विधेयक को पारित करने में तेजी लाना। बजट सत्र के दौरान लोकसभा में यह काफी सामान्य प्रक्रिया है। अब आप देखिए हंगामा होगा, समय नहीं बचेगा और क्या किया जाएगा कि एक बार में गिलोटिन लागू हो जाने के बाद अनुदान की शेष जो मांगे होती है ना, उन्हें बिसी, बिना किसी चर्चा के मतदान के लिए रख दिया जाता है और आराम से वो पास भी हो जाता है। यह सुनिश्चित करता है कि आवंटित समय के भीतर बजट पारित हो जाए और सरकार बिना किसी देरी के अपने काम जारी रख सके। अभी आप देखेंगे संसद में भारी हंगामा हुआ, अगर चर्चा के भरोसे बैठे रहते तो कुछ काम ही नहीं हो पाते, क्योंकि चर्चा ही नहीं हो पा रही, कामकाज ही नहीं हो पा रहा है संसद का। तो इसे इसलिए शब्द का उपयोग किया जाता है, इकट्ठे पास करवा लिए जाते हैं इसमें जो भी मांगे रहती हैं। बजट पेश किए जाने के बाद संसद में लगभग तीन सप्ताह का अवकाश रहता है। इस दौरान संसद की जो सदन की स्थायी समितियां होती हैं विभिन्न मंत्रालय के लिए अनुदान की मांगों पर विचार करती हैं और रिपोर्ट तैयार करती हैं। संसद की बैठक दोबारा शुरू होने के बाद कार्य मंत्रणा समिति अनुदान मांगों पर चर्चा के लिए कार्यक्रम तैयार करती है और कभी समय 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 की कमी को देखते हुए सदन सभी मंत्रालयों के व्यय मांगों पर, जो उसके खर्चे मांगों पर विचार नहीं कर पाती है कर पाती है और इसलिए कार्य मंत्रणा समिति चर्चा के लिए कुछ महत्वपूर्ण मंत्रालयों की पहचान करती है। जैसे आमतौर पर आप देखें गृह, रक्षा, विदेश मंत्रालय, कृषि, ग्रामीण विकास और मानव संसाधन विकास मंत्रालय रहता है। और सदन में वाद विवाद समाप्त हो जाने के बाद लोकसभा अध्यक्ष गिलोटिन लागू करता है और समय बचाने के लिए अनुदान की सब, संबंधी सभी लंबित मांगें जिन पर चर्चा हुई हो या नहीं हुई हो और विधेयक संकल्प के औपचारिक खंडों पर एक ही बार में मतदान किया जाता है और काम तमाम हो जाता है। ठीक है, एक तरह से पास हो जाता है। और विधेयक की बात करें तो आप देखते हैं कि राज्यसभा लोकसभा में कोई प्रस्ताव रहता है तो चर्चा होती है वहां, उसे आप लोग विधेयक बिल कहते हैं। जैसे ही राज्यसभा लोकसभा से पारित होता है, राष्ट्रपति की सहमति मिलती है, वो कानून बन जाता है। क्या हो जाता है? अधिनियम बन जाता है, कानून बन जाता है। तो इसके बारे में यही आप लोग याद रखिएगा, गिलोटिन शब्द है ये।